नमस्कार, CG news plus चौबीस में आपका स्वागत है। सबकी बात सच के साथ। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख खबर पर।
अगले साल चुनाव जीतकर भी मुख्यमंत्री नहीं बनेंगे अरविंद केजरीवाल। शराब घोटाले से जुड़े केस में फंसे दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जब जमानत पर बाहर आए तो माना जा रहा था कि वे अपने गृह राज्य हरियाणा के चुनाव पर फोकस करेंगे, लेकिन जेल में रहते हुए भी पद नहीं छोड़ने वाले केजरीवाल ने बाहर आने के दो दिन के भीतर ही मुख्यमंत्री पद से अपने इस्तीफे का ऐलान कर सबको चौंका दिया है। फिलहाल दिल्ली के नए सी एम के नाम पर आम आदमी पार्टी में माथापच्ची जारी है। केजरीवाल ने इस्तीफे के ऐलान के वक्त कहा तो है कि वो नया जनादेश मिलने तक सी एम पर कुर्सी पर नहीं बैठेंगे, लेकिन राजनीतिक जानकारों का मानना है कि अगले साल की शुरुआत में चुनाव में जीत मिलने के बाद भी अगर केजरीवाल सी एम पद से दूर ही रहे तो कोई हैरानी वाली बात नहीं होगी। गौरतलब है कि साल दो हज़ार तेरह में उनचास दिन की सरकार के बाद करीब एक साल का समय हटा दें तो दिल्ली की सत्ता पर लगातार आम आदमी पार्टी काबिज रही और सी एम अरविंद केजरीवाल ही रहे। केजरीवाल के इस्तीफे वाले दाव को एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर को जीरो करने की रणनीति से जोड़कर देखा जा रहा है। दिल्ली में हुए काम का क्रेडिट तो आम आदमी पार्टी और केजरीवाल को मिलेगा, लेकिन बतौर सी एम अब नया दिल्ली में नया चेहरा होगा। चुनाव से पहले सी एम बदलने का दाव बी जे पी कई राज्यों में चल चुकी है और कई जगह उसे उसका फायदा भी मिला है। हालांकि राजनीति के जानकार केजरीवाल के इस इस्तीफे के पीछे उनका नेशनल ड्रीम भी देख रहे हैं। उनके मुताबिक ये इस्तीफा साल दो हज़ार पच्चीस के दिल्ली नहीं बल्कि दो हज़ार उनतीस के आम चुनावों को ध्यान में रखकर दिया गया हो, ये भी हो सकता है। हाल ही में हुए लोकसभा चुनाव में केजरीवाल के सपोर्टर उन्हें पी एम कैंडिडेट बताते रहे हैं। केजरीवाल का नेशनल ड्रीम किसी से छुपा हुआ भी नहीं है। आज भी जब मोदी और राहुल से इतर पी एम कैंडिडेट पर बात होती है तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के बाद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का नाम ही लिया जाता है। अगस्त में हुए India Today C Voter Mood of the Nation survey में केजरीवाल देश के सर्वश्रेष्ठ मुख्यमंत्रियों की लिस्ट में यू पी के सी एम योगी आदित्यनाथ के बाद दूसरे नंबर पर रहे थे। लेकिन राष्ट्रीय राजनीति में भी लोकसभा चुनाव नतीजों से पहले अलग अलग ओपिनियन पोल में अरविंद केजरीवाल को पी एम पद के लिए नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी के बाद फेवरेट बताया गया था। सी एस डी एस लोकनीति के सर्वे में केजरीवाल को पी एम मोदी और राहुल गांधी के बाद सबसे ज्यादा ग्यारह फीसदी लोगों ने नेशनल।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए CG news plus चौबीस।